नमस्कार, BaBa Rashtriya News में आपका स्वागत है। अब चलते हैं खबरों की ओर। नेपाल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर विमान दुर्घटनाग्रस्त, तीस की मौत। काठमांडू नेपाल के पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर रनवे पर बहत्तर सीट वाली यात्री विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस हादसे में तीस लोगों की मौत हो गई। एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया है। फिलहाल बचाव कार्य जारी है। सरकार ने कैबिनेट की आपात बैठक बुलाई है। जानकारी के मुताबिक यात्री विमान काठमांडू से पोखरा जा रहा था। विमान में चार क्रू मेंबर्स समेत बहत्तर लोग सवार थे। शुरुआती जानकारी के मुताबिक अब तक तीस सौ बरामद किया जा चुका है। फिलहाल रेस्क्यू जारी है। विमान में पांच भारतीय भी सवार थे। यति एयरलाइंस के विमान में अड़सठ यात्री और चालक दल के चार सदस्य सवार थे। विमान दुर्घटनाग्रस्त हो जाने के बाद तेजी से बचाव कार्य जारी है। हवाई अड्डे पर यात्री विमान दुर्घटना के बाद नेपाल सरकार ने कैबिनेट की आपात बैठक बुलाई है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।